गर्मियों में जिस तरह से हम बोलते हैं कि लाइट वेट की कपड़े पहनने चीए लाइट कलर की कपड़े पहनने चीए लाइट मेकप करना चीए लाइट खाना खाना चीए इसी प्रकार से आप अपनी स्किन के उपर भी जितना जादा हो सके लाइट बेस लगाए लाइट स्किन केर रखे जितना जादा हो सके हलके आपको डियाई वाइज भी ट्राय करने चीए बहुत जादा भारी भारी DIY अगर आप अपनी स्किन पर करेंगे तो extra oil आपकी स्किन के उपर बनाएंगे आज मैं आपके साथ share करी हूँ तीन face pack ऐसे जो आपकी स्किन की oiliness के उपर bleach के उपर अगर आपको skin को bleach करना है किस प्रकार से आप कर सकते हैं क्या चीज़ें ऐसी हैं जिसमें की भरपूर मातरा में vitamin C है क्या ऐसी चीज़ें हैं आपके घर में ही रखी हुई जो आपके skin के excess oil को control करेगी और यहां फिर क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आपके color tone को brighten अपके आपके skin के उपर लाएंगे वो pinkish वाला glow आपने अक्सर मलाइका औरोडा की skin देखी होगी बहुत जारा उनके जो cheeks है red red दिखाई देता है pink pink दिखाई देता है इसके पीछे कुछ एक चीज़ें हैं जो regular अपनी skin पर करती है और आज मैं आपके साथ में जो शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा ही secret है जो कि अक्सर मैं भी अपनी skin के उपर अपलाया करती हूँ मेरे skin के उपर आपको देख के लग रहा होगा कुछ नहीं है light के नीचे बैठी हूँ मैं आपको दिखाई भी देती हूँ simple light जल रहे है nothing else मेरे घर का जो रूम है जहां पर मैं शूट करती हूँ वही है even आज तो खिड़की के पास भी मैं नहीं बैठी हूँ क्योंकि मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वीडियो आपको देखने को मिलते रहे हमारी फैमिली का हिस्सा अगर आप हो जाएंगे तो आपको बहुत सारे बेनिफिट यहां पर मैं लेकिया दू धेर सारे डियाइवा इसकिन से रिलेटिड बालों से रिलेटिड ऐसे इसी रेमडीज जो घर में रखे हुए सामान के स साथ में बनती हैं जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है तो अगर आप हमारी फैमिली का हिस्सा हो चुके हैं अल्रीड तो आपका मोस्ट वेलकम है तो उस रेड वाले बटन को दबा दीजे जिससे आप हमारी इस फैमिली का हिस्सा हो जाएंगे लाइक करते जेगा व और बहुत विटमिन्स, बहुत सारे मिनर गहां अटियम्टहर्य पोरस में आपकी शिकन के बहुते के जो मोटें मोटें पोर्स हैं जिनके इंदर गंदगी मैल धूल बं गया है जम और बहुंब बहुत हैं इसको यह क्ली करने में पहां ज़़जा ह collab करता है हो क्लीट इस व मसूर दाल चावल का पाउडर, जो कि मैंने अल्रेडी बनाया हुआ है, इसका वीडियो मैंने अल्रेडी अपलोड किया, आप जाके चेक आउट कर सकते हैं, पाउडर आपकी स्किन के ओपर विटामिन C का तो इफेक्ट करेगा ही, आपकी स्किन के एजिंग के ओपर भी बहु इसे रोखेंगे आपकी स्किन के ओपर और आपकी स्किन के जो पोर्स है, इसको क्लीन करके आपकी स्किन को ब्रीच लेने में हेल्प करेंगी, और कलर तो इससे ब्राइटन अप होगा ही, मैं सच्ची बता रही हूँ, मैं अपने स्किन को लेके बहुत जारा खुश हूँ, साथ में विटामिन सी के सोर्स बहुत सारे हैं ऐसे तो देखा जाए आप औरेंज में पा सकते हैं विटामिन सी आपको नीमु में मिलता है विटामिन सी आपको दही में मिलता है विटामिन सी आपको आपल में मिलता है विटामिन सी लेकिन क्या होता है नीमु को आप लीजेगा, full of juice के साथ में जो बीटरूट रहता है, उसमें विटामिन C पाया जाता है, एंटी ऑक्सिटेंट पाया जाते हैं, मिनिरल्स पाया जाते हैं, स्किन की एजिंग को किस प्रकार से रिवर्स आप कर सकते हैं, आपको बीटरूट में देखने को मिलेगा, इसलिए बीटरूट को रेगुलर आपने अपनी डाइट में भी जरूर लिया किजिए, आपने क्या करना है, आधा पीस बीटरूट का लेना है, उसको कद्दू कस कर लेना है, मैंने एक बार के लिए बनाया है, आप चाहो तो इसको एक हफ़ते का पैट भी बना के रख सकते ह को भी हटाने में बहुत जादा है, तो यह आपने क्या करना है, एक चमच आपने ले लिया और इसके साथ में अब हम इसमें डालेंगे एक चमच बेसन, बेसन की प्रॉपर्टिस आपको पता है, ओल को यह बैलन्स करती है, हमारी स्किन के काले दाग तबों को हटाती है, हमा लिए भी बहुत जादा जाएय। तो आपने इसमें मिलाना है जी बेसन, ठीक है, आपने अब जो बीट रूट का जूस है, और जो बेसन है, इन ही दोनों चीजों के साथ में आपने इसको मिक्स करना है, और हल्का सा पने लास्ट में अगर आपको लग रहा है, थोड़ा सा करना है ताकि जो बेसन है वो थोड़ा सा और गीला हो जाए और बाकि जो बीट रूट का जूस है वो अपना काम करेगा तो यह हमारा एक सिकिंड पैक बनके तयार है यह ऐसा नहीं है अच्छा मैं लास्ट में आपको एक और चीज बताऊंगी तो यह चीज में ध्यान में और अच्छा काम करता है अगर आप सेंडल वूड को अपनी स्किन पर अपलाय करते हैं और लेट जाते हैं आपको नीद बहुत अच्छी आएगी तो यह आपकी बॉड़ी को बहुत हद तक कूल डाउन कर देगा शांथ कर देगा आपकी स्किन के जितने भी तन्तू एक्ट भादी डाली है वह हमारी ऐलोवेरा जल अप मारकित वाला भी ले सकते हैं अपकिल काम करेगा तो हमने दोनों चीज़ों को मिक्स करना है और साथ में हमने मिलाना है आधा चमळ के आसपास रोज़ वोटर प्योरोज़ वोटर ली जेगा प्लीज इसमें आपने बिल्कुल मिलावत वाला यहां किसी भी ब्रैंड का मत ले लिजेगा अच्छी ब्रैंड का रोज वाटर आपको लेना है अच्छे से मिक्स करिए कि बहुत बड़िया सापका एक पैक बनके तयार है कितने सिंपल होम रेमेडीज होती है जो घर में रखे हुए सामान के साथ में ही बनती है आशा करती हूँ आपको यह रेमेडीज पसांद आई होगी कुछ एक ऐसी रेमेडीज है जो आप बच्चों को भी लगा सकते होते हैं कुछ एक रेमेडीज होती है जो बच्चों को नहीं कौफी पील होता है, जो 20 अबव होते हैं, क्योंकि कौफी पील आपके बालों आपके बाल के अब भी बन रहे हैं, आप थोड़ा सा केर करिए उनकी स्किन के उपर बाल हैं, वैसे तो ग्रेजुली वो धीरे धीरे उमर के साथ कम हो जाते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं उन और मलाई का या फिर आते का और मलाई का एक उप्तन तयार करिए मैंने बताया हुआ आप जाकर चेक आउट कर सकते हैं उसका वीडियो अप्लोडिट है कि उप्तन किस तरह से बनाना है उस उप्तन को आपने गाड़ा फॉर्म में बनाना है और उसको बच्चों की स्किन के लेकिन प्लीज आप ये make sure करिएगा कि बिल्कुल भी आप उसको hard massage नहीं देंगे लगाने के बाद में आपने धीरे-धीरे softly massage करनी है बच्चे की skin के उपर धीरे-धीरे जितने भी होंगे वो बाल soft होते जाएगे उसकी जड़े होंगी वो soft हो जाएगी और जैसे-जैसे आप करते जाएगे जैसे हफते में एकी बार करिएगा इससे जादा मत करिएगा धीरे-धीरे-धीरे वो बाल आपको कम होते हुए दिखेंगे लेकिन age के साथ में भी बच्चों के जो बाल होते हैं वो धीरे-धीरे कम हो जाते हैं मेरी बीबेटी के पहले हाथ पर पर काफी बाल दे अब बहुत अतर कम हो गये हैं एज के साथ में भी बाल कम हो जाते हैं लेकिन इससे उप्टन से क्या होता है यह आपके बच्चों की स्किन को निखारने में भी बहुत हल्प करता है अगर आपके बच्चों की स्किन का जो बिंद आपन को बिलेंगा है। करेगा मैं आपके comment का वेट करूँगी मिलते हैं next remedy के साथ में जहां फिर्चे शेयर करूँगे आपके लिए कोई और बड़िया सी remedy जो आपके skin के related problem से ही connected होगी अगर आपको कोई query है अगर आपको कोई पूछना है तो आप मुझे पूछ सकते हैं आप मुझे follow कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर फेस्बुक के मेरे चार पेज़िस हैं इंस्टाग्राम का मेरे पेज़िस हैं सबके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी बाबाए टेक केर